अगर आपके ला이ट में third party situation है, to सबसे जरूरी सवाल शायद आप सभी के दिमाग में चल रहा होता है कि या है आपके partner के दिल में आपको लेकर के और third party को लेकर के क्या आपके partner के मन में आपके लिए आज भी कुछ है या सब खतम हो चुका है भले आपके partner third party situation में है लेकिन आपके लिए क्या सोच रहे हैं तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं क्या बता रहे हैं ये कार्ज आपनों के बारे में So hello everyone, मैरत भारत वाज Tarot Reading 2190 से मेरे इस चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आशा करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे, खुश होंगे, पॉजिटिव होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे So shuffling मैं start करूँ उससे पहले आप सभी से एक request है कि आप लोग अपनी wishes, अपनी manifestations, comment box में जरूर लिखेगा आप लोग क्या चाहते हैं अपनी love life में, career life में, personal life में, professional life में क्योंकि लिखेंगे तो जरूर पूरी होगी यह general collective timeless reading होती है क्योंकि यह general reading है, यह सभी के लिए है जितना भी part आपके साथ resonate करेगा, उतना रखेगा वाकिका छोड़ दिजेगा और अगर आप लोग अपनी personal readings book करवाना चाहते हैं तो screen पे दिये हुए number पे WhatsApp कीजेगा और ध्यान आपको यह रखना है कि personal readings paid होती है, chargeable होती है, यह free नहीं होती है और phones हम अटेंड नहीं कर पाते हैं, इसलिए messages ही कीजिएगा, reply आपको जरूर आएगा जेंडर भाइस reading नहीं है, आप जिस भी जेंडर के हैं, आपके partner जिस भी जेंडर के हैं, इस वीडियो को देख सकते हैं चलिए, आज अलग-अलग deck से हम यह देखेंगे, कि क्या है आपके partner के मन में आपको ले करके, और क्या है आपके partner के मन में third party को ले करके सो बने रहीएगा, वीडियो में last तक बहुत ही demanding question है, ओके, सो चलिए, all the divine energies, बजरंबल universe, angels, प्लीज बताइए, क्या है partner के दिल में viewers को ले करके सो इस deck से हम चेक करेंगे, आपके partner के energies आपके लिए, ओके, चलिए, start करते हैं इस वीडियो को, first card हम निकाल लेते हैं, high priestess, ओके, आपके लिए क्या सोच रहे हैं, ठीक है, strength, nine of pentacles, three of cups, the world, seven of sword, five of wand, six of cups, the tower, यह सोच रहे हैं आपके partner आपके बारे में, ओके, चलिए, last का देख लेते हैं, five of pentacles आया है, तो राशिया यहाँ पर जो आ चुकी हैं, वो है, next अब हम देख लेते हैं, क्या है आपके partner के दिल में, आप third party को लेकर के, deck निकाल लेते हैं, और spread ले लेते हैं, फिर reading को हम start करेंगे, so divine please बताएए, क्या है, partner के दिल में, viewers को लेकर, third party को लेकर के, partner क्या सोच रहे हैं, third party को लेकर के, partner के दिल में, क्या है, third party के बारे में, क्या सोच रहे हैं, क्या है उनके दिल में, seven of cups, ace of wand, knight of wand, three of sword, three of pentacles, okay, the devil, ace of sword, four of sword, two of sword, last आया है, four of pentacles, देखिए भले अभी ये third party situation में हैं आपके partner, लेकिन यहाँ चीज़े ना, थोड़ी सी secret है, ठीक है, आपके partner ने ना, दिल में, बहुत सारी बात अच्छे पा रखियें, देखो, आपके बारे में भी काफे कुछ उनके दिमाग में, अभी currently चल रहे हैं, और third party के बारे में भी काफे कुछ secrets हैं, जो शायद किसी को नहीं पता, या शायद बाहर वालों को नहीं पता, या आप तक बात नहीं है, और secretly काफे कुछ चीज़े इन दोनों के बीच में चल रहे हैं, तो सबसे पहले मैं देखती हूँ कि आपके लिए दिल में क्या चल रहे हैं ना, देखो सबसे पहली बात तो यह आ रही है कि आपके लाइफ में जो यह आपके पार्टनर ने आपको धोका दिया, आपको परिशान किया, आपको रुलाया, आपके अगेंस्ट, आपसे छुपाई चीज़ें, उस चीज़ का रियलाइजेशन आपके पार्टनर को डेफिनेटली है, उनको यह पता है कि आपकी इतनी केर के बावजूद, आपकी इतने प्यार के बावजूद, आपने जिस तरीके से इनको संभाला है, या जिस तरीके से आपने इनका साथ दिया है, जब जब इनको ज़रोत पड़ी है, आप भावलेबल रहे हो, आपने हमेशा अपना बैस दिया है इस रिलेशनशिप के लिए, और आपकी loyalty, आपकी मानदारी को अभी ये realize कर रहे हैं कि आप भले ही कितने भी आप दोनों में जगड़े हुए हो, भले ही आप दोनों में कितनी बाते हुई हो, इन्होंने आपसे बहुत जगड़े किये हैं, इन्होंने आपके ओपर बहुत इल्जाम लगाए हैं, गंदी ब पावजूद भी इन्होंने आपको ही ब्लेम किया है ना खुद को खुद के ओपर बिल्कुल जरा सी भी बात नहीं आने दी है आपके पार्टनर ने और ये चीज अभी इनको समझ में तो है समझ में आ रही है भी कि बहुत कुछ इन्होंने आपके साथ गलत कर दिया है धोका दिया है आपको आपके साथ माइंड गेम्स केले आपके साथ बहुत माइंड गेम्स केले हैं ठीक है आपसे बहुत सारी चीज़ें उन्होंने छुपाई जूट वोला तो उस चीज का थोड़ा बहुत गिल्ड इनको अभी होता हुआ मुझे दिखाई दे रहे है और अपनी dedication कब नहीं किया है तो इस चीज का realization इनको हो रहा है कि इन्होंने कुछ भी किया आपके साथ फिर भी आपने इनकी सारी गलतियों को माफ किया है इस चीज का एसास इनको हो रहा है कि आप आप शायद आप कैसे हो आप कैसे हो बट उसके बावजुद भी जो energies इनकी आ रही है इनको ये लग रहे हैं कि इतना सब करने के बाद भी उन्होंने आपके साथ गलत किया है आपको बहुत manipulate किया आपको बहुत चीजें आपसे छिपाई है restrict किया है इन्होंने खुद को आपसे इतनी नजदी किया होने के बावजुद इतना अच्छा relationship होने के बावजुद भी इन्होंने आपके साथ आपके साथ जो गलत किया है आपको जो धोका दिया है ना आपसे चीज़े छुपाई जूट बोली तो उस चीज़ का guilt इनको definitely अभ इनको आपको खो देने का गम आपको छोड़ देने का गम या आपको बेफकुफ बनाया जो इन्होंने जो इन्होंने miss किया है ना जो इन्होंने खो दिया है उस चीज़ के लिए ये बहुत परिशान अभी होते वे दिखाई दे रहे हैं आपको दिखाया नहीं आपको बता प्रशियां उनको नहीं मिल रही है या आपके साथ वो एक satisfaction इनको नहीं मिल रहा है एक partnership का तो कहीं न कहीं ये चीजें दूसरे partner में ढूडने लगे या फिर ये जो third party situation है इसने इस तरीके से attract किया है कि आपके partner का कोई एक emotional moment इसने पकड़ा है ठीक है हो सकता है कि आपके partner ने इसके साथ discuss किया हो या आपके partner किसी दिन उदास हो या परिशान हो और कहीं पर हो कहीं बैठे हो और ये third party आकर कि इन से मिली है है ना और इन्होंने बाते discuss की है और उसके बाद ये relationship धीरे धीरे करके बड़ा है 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 ना कई situations में ये भी है कि third party के साथ celebrations किये है घूमे है फि कि definitely इस चीज़ के बारे में इनको ये समझ में आ रहा है कि आपको protection देनी चाहिए थी आपका साथ देना चाहिए था आपको प्यार देना चाहिए था आपका भरोसा इनको तोड़ना नहीं चाहिए था एक strong foundation थी आप लोगों की रिष्टा आपका बहुत अच्छा जा रहा था आप में से कई लोग married हैं कई लोग un married हैं तो जितने लोग married हैं उनकी starting की life बहुत अच्छी चली है लेकिन जिस तरीके से ये third party के entry हुई है और जिस तरीके से चीज़े खराब हुई हैं आपको भी समझ नहीं आया कि इतना सा प्यार देने वाला इंसान अच्छानक से कैसे बदल सकता है और खिचा चला गया है आपके partner इस third party की तरफ जंडर बाइस डिंग नहीं है आप जिस भी जंडर के आपके partner जिस भी जंडर के इस वीडियो को देख सकते हैं समय खराब आ गया कि ताइम खराब आ गया है टाइम इन्होंने आपको जिस तरीके से धोका दिया है आप पीछे पीछे भागे भी होगे आप रोए हो गिड़ गिड़ाए हो आप बहुत परिशान हुए हो आप में से कई लोग तो ऐसे ही जो शायद बीमार तक पड़ गए है रो रोके depression में चले गए हैं तेकि फिर भी इसको क कोई फरक नहीं पड़ा और यह धोगा दे करके चला गए आपके जिंदगी से बिल्कुल आपको कट आफ कर दिया बिल्कुल आपसे differences आ गए distances maintain करने लगे अगर आप लोग married है ना तो आप में से कई लोग ऐसे हैं जो आप दोनों अलग-अलग से भले एक ही छट के नीचे रहते हों लेकिन अलग-अलग दो जिंदगिया एक अलग कमरे में एक अलग कमरे में तो यह कुछ situations आप लोग की लाइफ में बनी हुई है आपके partner कई-कई दिन बहार रहते हैं कई-कई दिन घरी में आते हैं अगर आप लोग even unmarried है ना तो भी आपके partner ने आपको ignore करना शुरू कर दिया है आपसे बात करनी create की है ना वो अभी इनको realize हो रही है कि यह इनको नहीं करना चाहिए था है या फिर अगर कर लिया है तो यह जो separation इनकी जिंदगी में आया है यह जो इन्होंने tower moment लिया है आपसे अलग हुए हैं बिलकुल planning plotting के साथ ठीक है बिलकुल planning plotting के साथ यहां पर चीजे होई हैं और आपके बावजूद भी यहां पर जो situation create आपके partner नहीं की है ना वो कहीं उसने कहीं ना कहीं आपको degrade किया है आपकी बदनामी करवाई आपके साथ बद्तमीजी की आप मैंसे कई लोग ऐसे हैं जो physical violence भी कई लोगों ने जहेला है mental torture कई लोगों ने जहेला है आप मैंसे कई लोग तो ऐसे जो आज भी वेट कर रहे हैं अपने partner का कि ठीक है इतने आप अच्छे होना कि आप आज भी वेट कर रहे हो कि ठीक है जो कुछ भी हुआ वापस आ जाओ वापस अपने जिंदगी ठीक करेंगे तो reunion manifest कीजिएगा comment box के अंदर तो आपके partner को ये चीज़ पता है कि आप आज भी वेट कर रहे हो और आज भी आप इंतजार में हो और आज भी उनको ये एहसास है कि अगर आप वो आपके पास आते है ना तो आप हर तरीके से उनको accept करोगे तो ये एहसास उनके दिल में आ जा रहा है गिल्ड जरूर उनके मन में आ जा रहा है परिशान भी काफी मुझे आपे दिखाई दे रहे हैं और क्योंकि ये third party situation में हैं तो काफी कुछ चीज़े अभी उनको realization हो रही है क्यों क्योंकि third party situation अभी ठीक नहीं है मैं यहाँ पर भ कुछ फर्क पड़ेगा इनकी जिंदीगी में तो शुरू शुरू में तो सब अच्छा चला है लेकिन धीरे-धीरे करके चीज़े खराब होनी शुरू हो रही है तो वह जब चीज़े थर्ड पार्टी के साथ खराब हो रही है तो आपके साथ एक उनका connection वापे से rebuild हो रहा क्योंकि यहां जो चीज़े हो रही है उसी ने इनका mind divert किया है क्या चीज़े हो रही है इंदर देखते हैं क्या चल रहा है आपके पार्टर और थर्ड पार्टी के बीच में स्टार्टिंग में connection अच्छा चला है कि दोनों ने बहुत enjoy किया है अपनी life को बहुत दोनों ने time spent किया है कहींना कहीं 3rd party ने अपना एक दिखा करके अपनी अदाएं दिखा करके अपना तियार निकार करके आपके पार्टर कोको अपनी तरफ एक føract किया है पुल किया है आप में से कई लोग ऐसे हैं जिनके पारट्नर के उपर black magic भी हुआ हो सकता है थीक हैं 3rd party ने black magic कर सब्सक्राइब हो सकता है यहां पर अब देलाइजेशन हो रहा है आपके पार्टनर को कि थर्ड पार्टी बहुत बहुत ज्यादा कंट्रोलिंग नेचर किया है कि वाइलेंट है एफर्ट्स नहीं डालती है रिलेशन्शिप में और अब धीरे-धीरे करके आपके पर्सन को कंट्रोल में कर रही है तो पहले जैसे चीज़ें चल रही थी अब वैसी चीज़ें नहीं चल रही है क्योंकि devil है यहाँ पर devil मतलब की एक ऐसी negativity है इस third party के अंदर जो शायद अभी आपके partner को समझ में आ रही है क्योंकि आपकी loyalty भी देख ली और इसका यह devil रूप भी देख लिया तो धीरे धीरे करके आपके partner को यह realization हो रहा है कि यह third party जो है यह बिल्कुल भी loyal नहीं है जो इमानदारी loyalty आपके अंदर थी यह कार्मिक्स है क्योंकि अभी यहाँ पर third party situation भी यह third party ने बुन रखी अपने आसपास और सिर्फ एक नहीं है multiple third party situation है आपकर कमाल की बात आपके देखो कि आपके partner को धोका दे रही है यह third party ठीक है इसकी life में already कोई third party situation है और यह realization अब आपके partner को हो रहा है और यह जो अब इन को समझ में आरा है कि यह कार्मिक्स ही तो है यह कार्मिक partner है जो यह realization इनको करवा रहा है कि धोके का बदला धोका ही होता है जैसा करोगे वैसा ही भरोगी तो वो ही आपके पार्टनर की लाइफ में हो रहा है कि उन्हों ने आपको धोका दिया अब ये थोर पार्टी इनको धोका देने के मूड में है मिलती है चुप चुप के बात करती है चुप चुप के किसी और से और आपके पार्टनर जो दिवानों की तरह इसके पीछे पागल थे अब देखो क्या हाल हो रहा है इनका अब इनको चीजें रियलाइजेशन में आ रही है धीरे धीरे अब इनको ऐसा लग रहा है कि जिन्दगी जक्कड गई है बिलकुल ऐसे दो राहे पे आके इनकी जिन्दगी खड़ी हो गई है कि ये थर्ड पार्टी किसी भी बेशन्मी के लेवल तक चली गई है अब इनको समझ ही नहीं आ रहा कि अब ये किस तरफ जाएं क्या करें किसको बोलें किसको बताएं क्योंकि पहले ही इतना कुछ गलत आपके साथ कर चुके हैं अब शरम के मारे गड़े जा रहे हैं शरम के मारे अपना मूँ दिखाने लाइक नहीं बचे हैं किसको बताएंगे ना जो गलत चीजे इन्होंने आपके साथ की वही गलत चीजे अब इनके साथ हो रही है इनकी लाइफ में हो रही हैं तो आब इनको समझ में आ रहा है अब ये जो आपके परसन है ना ये फसे हुए हैं मुसीबत दिख रही है अब इनको अपने आस-पास इनको धोके की उमीद नहीं थी इस थर्ड पार्टी से कि ये ऐसा करेगी और इस थर्ड पार्टी की नजर रहती है इसके उपर आपके पार्टनर के उपर इतना सब करने के बावजुद भी थर्ड पार्टी नजर रखती है आपके पार्टनर के उपर कि आपसे तो नहीं मिल रहे हैं आपसे बात्चीत तो नहीं हो रही है या आपसे connected तो नहीं है और universe नहीं ऐसी situations यहां पे create की है कि आपके partner को अब realization हो रहा है अपनी guilt हो रही है उनको अब इनके रिष्टों में arguments आ रहे हैं insult हो रही है एक दूसरे की करने पर आख चुके हैं यह third party बहुत insult करती है आपके partner की बत्तमीजी से बात करती है so अब इनको समझ में आ रहा है कि इन्होंने आपके साथ कितना injustice किया है क्योंकि अब यह जो third party के साथ रिष्टा है यह fail हो गया है बहुत confusion है अब आपके partner को समझ में आ रहा है कि उन्होंने आपको block करके आपको छोड़ करके बहुत wrong decision ले लिया गलट decision ले लिया अब इनकी mental state खराब होती जा रही है और अब यह चाहते हैं justice अपनी life में यह चाहते हैं चीजे ठीक हो जाएं या फिर चीजे कैसे ठीक हो सकती हैं उसके बारे में सोच रहे हैं पर आप चीजे कैसे ठीक होंगी ना इतना लालच है इस third party के मन में जो अब आपके partner को realize हो रहा है कि सब पैसा लूट लिया सब कुछ लूट लिया पैसों को सोच करके ही यह third party आपके partner की जिन्दगी में आई थी क्योंकि उसको एक financial support आपके partner से मिल रहा था या फिर कोई physical support, mental support, emotional support आपके partner से मिल रहा था और अब इसकी यह गंदी सोच, घटिया सोच, इसका लालच आपके partner को समझ में आ रहा है कि इसके दिमाग में कितना फितूर है, इसने आपके partner के दिमाग से किसा इसकदर खेला है, इस तरीके से आपके partner के दिमाग को कंट्रोल कर लिया है, इसने कि यह पागलों की तरह behave कि कि इन्होंने आपके साथ और आपके साथ रिष्टा ही तोड़ दिया, आप किस मुझ से वापस आएंगे, क्या बोलेंगे, क्या सोच सोच के इनका दिमाग फटा जा रहा है, ब्लॉक हो गया है, इनको सोचने समझने की शक्ती खतम हो चुकी है, इनको पता ही नहीं चल रहा है कि अब ये क्या करेंगे, बहुत कंजस्शन हो रहा है इनकी दिमाग के अंदर, बहुत स्लो हो गई है इनकी जिन्दगी, इनको ऐसा लगने लगा है कि लाइफ वेस्ट हो गई यार, और जो पैशन पहले था इनकी जिन्दगी में, इनकी लाइफ में अब नहीं है, सो अब चाहते हैं, देखो अब इनकी इंट्यूशन यहाँ पर दिखाई दे रही है, अब इनका मन बन रहा है इस थर्ड पार्टी सिचुवेशन से निकल करके एक न्यू बिग्निंग करने का, अब ये कोई नया चैलेंज एक्सेप्ट करना चाहते हैं, अब ये नहीं चाहते हैं इस थर्ड पार्टी में रहने का, और आप कई लोग ऐसे हैं जिनकी लाइफ में ये रियूनियन होने के चांसे बन रहे हैं, क्योंकि आपके पर्सन का माइंड चेंज हो रहा है, दिमाग बदल रहा हैं, और इसके काबू से बाहर आने की कोशिश कर रहे हैं, तो बहुत जल्द आपका रियूनियन होने के चांसे यहां पर बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो मैनिफेस्ट ज़रूर कीजिए का रियूनियन, लेकिन अगर आप लोग करमा मैनिफेस्ट करें, तो करमा लिखेगा, जितने लोग नियू पार्टनर मैनिफेस्ट करें, कि ये नहीं चाहिए अब मुझे, अब इससे जादा ये बड़दाश नहीं होगा या होगी, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखेगा नियू हो रही है थर्ड पार्टी सिच्वेशन इनकी जिंदगी से जाने वाली है निकलने वाली या तो यह खुछ चली जाएगी इस थर्ड पार्टी के साथ या फिर सब कुछ जैसे ही सच्छा ही आपके पार्टनर के सामने खुल जाएगी यह इसको खुदी एक्सपोस कर देंगे स शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, एन बैल आइकन को जरूर हिट कीजिएगा ताकि आगया आने वाली नोटिफिकेशन आप तक टाइम से पहुं सकें, इंस्टेग्राइम, यूट्यूब और फेस्बुक किसी भी सोशल मीडिया पर जाकर के आप हमें जॉइन कर सकते हैं, तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए, थैंक यू, and have a nice day.